वेल्कम स्टुडेंट्स आज हम संसी सुधा के सेकंड लेसन के एक्सेसाइज को सॉल्व करेंगे तो आप सभी लोग अपनी अपनी वख ओपन कीजिए पेज नंबर 14 पेज नंबर 14 से देखे आपका एक्सेसाइज सुरू होता है कुईशन नंबर 1 पाट के अनुसार विक्त स्थानों की पूर्ती कीजिए पाट को आप लोगोंने पढ़ लिया है तो उसी पाट से सम्बंदित शब्दों को इसमें भरना है यहां बच्चों वाक्य देवे हैं देखे का में देखे विक्षा के वलम डैस ना संति क्या वहरा जाएगा इसमें कुश्चिन नंबर 1 है का विक्षा के वलम संदर याई यहां पे क्या पना जाएगा संदर याई यह हो गया के वलम पीलिंग वर्ड हम लिख रहे हैं आप लोग बुक में फिल कीजिए खा में देखे व्रिक्षा राम डैस आविश्चिकी क्या होगा यहां पे रक्षा खा पर रक्षा गा क्या है गा में देखे पेज नम्मर 15 पर गा व्रिक्षे दे डैस भावदी क्या होता है जीव हर्ट्या जहां में देखे सह डैस पापें युक्ता अभवद जीव वधस्य यहां पर क्या होगा जीव वधस्य गा में देखे जीव हर्ट्या है और गा में जीव वधस्य है अंगा एकड़ डैस एकम विक्षम अच्छिनत यहां पर अंगा में देखे इंद्रा यह फिलिंग वर्ट्स है इसको फिल कीजे एक्सरसाइज में का में देखे सांदर्याय खा में रक्षा गा में जीव वधस्य गा में जीव वधस्य और अंगा में इंद्रा हो गया अब टू देखे निमनलिखित का परश पर मेल कीजे देखे यहां पर हम इसको लिखेंगे ने इसको हम बोल रहे हैं आप लोग टैली कर लिजे मिलान कर लिजे इसका दर्श रिद समंग पुत्रा पुत्रा पे मिलाईए इसको नेक्स्ट क्या है रिक्षाडाम अभावे मरगूमी प्रसारा मरगूमी प्रसारा से मिलाएंगे फिर दश गूप समा वापी पहले नमबर पे है वापी से मिलाईए इसको दश वापी समो रिदा दूसरी नमबर पे जो है रिदा नेक्स्ट क्या है दश पुत्र समो दुरुमा तीसरी पे जो है दुरुमा से मिलाए इसको हो गया अब देखे तीसरा कुशन नमबर प्री उचित पद को उचित स्थम्भ में लिखे देखे यहाँ बॉक्स में कुछ शब्द दिये हुए हैं कुछ पद दिये हुए हैं और उसके नीचे नपुनसक लिंग और इस्त्री लिंग का कॉलम बना हुआ है मतलब इस बॉक्स में जो शब्द दिये हुए हैं इसमें से कुछ नपुनसक लिंग है और कुछ इस्त्रे लिंग है इसी को आपको अलग-अलग कॉलम में करना है तो बच्चों आप सबको पता है कि नपुनसक लिख शब्दों की क्या पहचान होती है ज्यादा तर क्या इसमें जो दिया है उसके अमसाल जितने शब्दों के आ कॉंसे कुशन ही इस त्री त्री ने देखे नपुंसर लिंग एक ही लिखा हुआ है और दूसे किरफ इस त्री लिंग ये ने किना पुंसर किरणी में क्या होगा जलाना फिर क्या होगा पोशडाम ग्रेहाम और एकम देखे सब में मां हलंद लगा हुआ है आख्रे में जलाना, पोशडाम, ग्रेहाम और एकम मां के नीचे हलंद लगा हुआ है फिर इस त्री लिंग में रिखें मित्तिका मित्तिका होगया कथा एकम, कापरा की मांत्रा और रक्षा यह हमारा इस त्री लिंग में होगया आप रोग लिखने के बाद टैली कर लिजे, मिला लिजे नपुनसक लिंग में जलानाम, पोशडाम, ग्रेहाम और एकम और इस त्री लिंग में मित्तिका, कथा, एका और रक्षा यह हमारा कोशन नमब 3 होगया अब देखे कोशन नमब 4 में निनलिखित में धादू, पुरुष्ट और वचन लिखिए जो पद दिए गये हैं उसकी धादू आपको बताना है यानि मोल रूप बताना है उसकी पुरुष्ट को बताना है और वचनम लिखना है चले लिखते हैं इसको भी पुईशन नमब 4 शब्द जो उसको नहीं लिखते हैं क्या क्या दिया हुआ है धादू पुरुष्ट और वचनम लिखते हैं इतना दिया हुआ है देखें पहली नमबर पे क्या दिया है छिन्दन्द छिन्दन्दी का धादू क्या होगा है छिर यह हो गया चिर और पुरुष्ट का है ये प्रत्मा का बह बचन है यहां बन लिखते हैं प्रत्मा और बह बचन आप रोग साथ में लिखते चलिए बह बचन ठीक दूसरे नमबर पे क्या दिया है वर्त ते वर्त ते का क्या होगा वृत्त होगा इस तरह से वृत्त ये प्रतमा का एक बचन है प्रतमा का एक बचन पेज को टर्ण कीजिए पेज नंबर 16 पे देखें क्या है अब हवाद अब हवाद का क्या होगा भू अब हवाद का क्या होगा भू और इसका पुरुश और वचन क्या होगा प्रतमा एक बचन या भी क्या होगा प्रतमा एक बचन ये हो गया नेक्स्ट क्या है जानन्ती जानन्ति का मुर रूप क्या हो जाएगा, धात रूप क्या हो जाएगा, ग्या, ग्या हो जाएगा और इसका उरुष और वचन, प्रत्मा बहु वचना, इसका भी हो गया, प्रत्मा और बहु वचना, यह हो गया, यह हो गया, फिर दे की करिश्यत, करिश्यत का क्या होगा, धादू, क्री, परिष्ट के क्या होगा, क्री, यह मध्यमा का बहुबचन होगा, यानि मध्यमा का बहुबचन होगा, मध्यमा का बहुबचन होगा, हो गया, अब क्या है नेक्स्ट, संती, संती इसका क्या होगा अधात हो, अस, सा के नीचे यहाँ पर हरंत लगा होगा, पुरुश और वचन क्या है, प्रथमा बहु अचन है, प्रथमा बहु अचन है, इस तरह से, लिखने के बाद आपकों मिला लिजिए, देखें, चिद प्रथमा बहु अचन है, वरित प्रथमा बहु अचन है, गू प्रथमा एक अचन है, गया प्रथमा बहुवचनम क्री मध्यमा बहुवचनम अस प्रथमा बहुवचनम करनेजी इसको जल्दे से अब देखिए question number 5 को देखिए word क्रम को व्यवस्थित कीजिए यहाँ पर word क्रम दिये हुए है जो word दिये है वो क्रम से नहीं दिये हुए है इसको आपको क्रम से लिकर शुद्ध शब्द बनाना है देखिए पहला उदारण में दिया हुआ जिसे रिक्षा लोपड़स से बना हुआ है तो कामी देखिए question number 5 question number 5 को देखिए कामी पॉंक सा शब्द बनेगा आपर दोसिस कीजिए मरू भूमी प्रसारा क्या बनेगा काम मरू भूमी प्रसारा यहां पर विसर बनेगा खामी क्या बनेगा देखिए श्री जगदीश सचंद्र गाम में देखिए क्या बनेगा रीपार्शावेश्या परिवेशस्या परिवेशस्या बनेगा देखिए कहां में देखी या छानी दाना तो क्या बन जाए कि इसको जब हम क्रम से लगाएंगे छाया दानेन छाया दाने फिर अंगा देखे अंगा पी दस वापी समो दस वापी समो यह हमारा सारा शर्द हो गया देखें का में मर्भूमी प्रसारा खा में श्री जगदीश चंद्र गा में परिवेश अस्य घा में छाया दाने और अंगा में देखें दस वापी समो ये क्रम्ब से लगाने के बाद में शब्द बनें आ अर दखीये कोईशिन फ्रद सिक्स में इत पर में उत्तर दीजै वन वर्ड ऑंसर है इसमें कोईशिन नहीं लिखेंगे अब cvN an पांसर है वो लिख रहा है सिक्सका का पूशन नमबर सिक्सका क्या है वरिच्छा केवलं कि मर्थम ना संती जो पिलप ने कराये गया था सौंदर्याय यह हो गया सौंदर्याय हा में देखिए हा में दिया है वरिच्छा राम अभावे कस्य प्रसारा संभवते मरभूमे एक शब्द में इसका उत्तर हो गया मरभूमे गा में देखिए केचित स्वार्थ पूर्ते किम कुर्वनते वरिच्छान छिंदनते क्या हो जाएगा वरिच्छान छिंदनते धा एक दा इंद्रा कम अच्छिनत एकम वरिच्छान आपका उत्तर क्या हो गा एकम वरिच्छान ये हो गया अंगा देखिए इंद्रा कस्य पापेन युक्ता अभवद जीव वद्धस्य उत्तर क्या होगा इसका जीव वद्धस्य हो गया अब देखिए कोश्य नंबर सिक्स कम्प्रीट हो गया अधिके कोश्य नंबर सेवन इसमें श्लोक पूरा केजिए दो लाइन का यह श्लोक है जिसमें से बीच-बीच में से बीच-बीच में रिक्तस्थान दिया हुआ है इन रिक्तस्थानों में क्या भरा जाएगा देखें क्या लिखा हुआ है दस पूप समा डैश दस वापी समो डैश फिर डैश सेकंड लाइन में डैश पुत्रह डैश द्रुमा तो चलिए इसको भागता ही है श्रोख है कुल्चे नमबर सैवन श्रोख में फिली को लिख रहा है पहले फिली में क्या फिल के जाएगा वापी जो पहला रिकता स्थान उसमें क्या बरेंगे हम वापी और दूसरे रिकता स्थान में रिद दो है इसमें ना एक लाइन में कौन सा है दो है पिर देखें नीचे की लाइन में दस रिद समा क्या बनेंगे यहाँ पर दश रिद्र दस रिद्र समा और दूसरा पुत्रा के बाद में दस पुत्र समो यहाँ पर क्या फिल करेंगे हम पुत्र समो दुरुमा तो यह कोईशन नंबर साइब यहीं पर हमारा कम्प्लीट हो गया और इसी के साथ ही इस पार्ट का एक्सेसाइज यहीं पर कम्प्लीट हो गया तो धन्यवाद